Guys, welcome back my channel educational RK point. तो चलिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि बिहार में Bed college की फीस kitni hogi. फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये जानते हैं कि आप पहले पास करोगे तो आपको क्या मिलेगा, सेमी गवर्नमेंट, प्राइवेट कॉलेज या गवर्नमेंट कॉलेज। उससे पहले हम बात करने से पहले आपसे छोटू सा रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हो ना तो सोचो मत, अरे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, घंटी वाले छोटू से बेल आइकन को क्लिक कर दो, पुराने हो तो बस लाइक एंड शेयर कर दो, इतना ही काफ़ी है हमारे लिए। आपका एक लाइक हमारे मोटिवेशन का काम करता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपनी topic. So first of all जानते हैं सरकारी कॉलेज होती है, प्राइवेट कॉलेज होती है और सेमी गवर्नमेंट कॉलेज भी होती है। तो नेक्स्ट हम जानते हैं तो ये तीन प्रकार के कॉलेज जो कि हमारे Bihar bed में होते हैं। आपको एक डाउट और क्लियर कर देना चाहेंगे कि जो आप लोग क्वेश्चंस करते हो कि मैम ये बताइए कि हम आई I mean mean कि यूनिवर्सिटी बेस्ड होता है या नहीं, तो मैं आपको बता दूं तो अब और जैसे कि 2019 से पहले ऐसा नहीं होता था, पहले पीयू अलग लेती थी, ब्राबू अलग लेती थी, एलएनएमयू अलग लेती थी, बट अब क्या है एक ही एंट्रेंस होता है। अगर एंट्रेंस में आपके मार्क्स अच्छे आते हैं then आपका इस तीनों कॉलेज में एडमिशन होता है। अब बात करते हैं फीस की, तो फीस kitni है ऑलरेडी हम आपको डिस्कस कर चुके हैं। ये twenty five, twenty fifth April को आपका फॉर्म आएगा, उस दिन से आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। अगर और भी क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ सकते हो इस तरह कमेंट से। सरकारी कॉलेज की फीस kitni होती है तो 2000 से लेकर 25,000 तक 2 सालों में आपकी कंप्लीट हो जाती है। अब ये बोलोगे कि भाई इतना कम 2000, तो 2000 बस एक ही कॉलेज है जो कि 2000 में कराता है, वो है पटना का पटना, पटना में एक कॉलेज है, Patna women's training college, Patna women's training college और वुमेन्स ट्रेनिंग कॉलेज दोनों अलग है। वुमेन्स ट्रेनिंग कॉलेज आपको मगध महिला के जो बगल में है वो है, उसकी फीस मात्र 2000 है, वो गवर्नमेंट कॉलेज है। लेकिन पटना वीमेंस कॉलेज है वो private college, semi government private जो भी आप उसे कहिए, उसकी फीस 2 लाख है। तो इस बात में क्लियर कंफ्यूजन जो है सो दूर कर लीजिएगा। बाकी जितने भी गवर्नमेंट कॉलेज है उन सब में 25,000 में ही आपका एडमिशन होता है। जैसे कि फर्स्ट ईयर में आपको 12,500 फर्स्ट ईयर में, और सेकेंड ईयर में आपको फिर 12,500, टोटल मिलाकर आपको ट्वेंटी फिफ्थ थाउजेंड हुए। इतनी सारी होने के बाद भी आपको मैं एक बात और बता दूं, उसके बाद आपको टोटल जाने आने का खर्चा लगभग लगभग 35,000 में आपके Bed हो जाते हैं। अब ये गवर्नमेंट कॉलेज में अगर आपका एडमिशन होता है तो कितने मार्क्स पर, तो अगर आप हायर मार्क्स लाते हो अभी भी टेस्ट में, मॉक में, देखो वैसे तो मॉक का वहाँ पे पेपर लेवल डिसाइड करता है कि कट ऑफ kitni जाएगी, लेकिन कोशिश कीजिए कि हर मॉक में 100 प्लस नंबर लाइए, then आपका गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के चांसेज रहते हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं प्राइवेट कॉलेज की फीस। तो प्राइवेट कॉलेज की फीस 2 लाख अराउंड आपके हो, वैसे तो 1.5 लाख रहते हैं, 1,60,000, किसी किसी कॉलेज में 1,70,000 लिए जाते हैं, इसलिए मैं आपको पहले ही बता दूं तो 2 लाख कंफ्यूजन मतलब कि असाइनमेंट, जाना आना सबका खर्च लेकर आपको 2 लाख पड़ ही जाते हैं। तो ये हुई। और नेक्स्ट हम करते हैं सेमी गवर्नमेंट कॉलेज तो बिल्कुल ये प्राइवेट कॉलेज की तरह ही इसकी फ़ीस होती है। ऐसा नहीं कि पचहत्तर हज़ार और अस्सी हज़ार में आपके एडमिशन हो जाएंगे, तो ऐसा भी नहीं होने वाला है। तो बिल्कुल प्राइवेट कॉलेज की तरह आपकी फ़ीस डिपेंड ये करता है कि आप कितने मार्क्स लाते हो। अगर मार्क्स अच्छे लाते हो देन आपको प्राइवेट, गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट ये डिसाइड करता है। बस आपके मार्कशीट पे लिखा रहेगा प्राइवेट या सेमी गवर्नमेंट, लेकिन दोनों का वैल्यूएशन बस एक ही होता है। तो आई होप कि आपको ये जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी अच्छी लगी होगी तो इस चैनल को बिल्कुल लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching us.